दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है the science hub में और आप लोग देख रहे हैं आज एनसीईआरटी की क्लासेस में टेंथ क्लास में साइंस का एट्थ चैप्टर, जिसका टॉपिक है जीव जनन कैसे करते हैं। यह क्लासेस टेंथ क्लास के स्टूडेंट के लिए इम्पोर्टेंट है, civilservices के लिए इम्पोर्टेंट है, pgt TGT के लिए, railwaygroupd के लिए और ऐसे सारे exams जिसमें साइंस आती है। तो आइए डियर स्टूडेंट्स, अब स्टार्ट करते हैं अपने चैप्टर को। देखिए क्या है, जीवों के जनन की क्रियाविधि पर चर्चा करने से पूर्व आइए हम एक मूलभूत प्रश्न करें, जीव जनन क्यों करते हैं? तो आपको बता दें कि जीव जनन इसलिए करते हैं ताकि वे अपने वंश को बढ़ा सकें, इसलिए वे जनन करते हैं। वास्तव में पोषण, शोषण अथवा उत्सर्जन जैसे आवश्यक जैव प्रक्रमों की तुलना में किसी व्यष्टि, व्यष्टि का दोस्तों मतलब होता है जीव, जीव को जीवित रहने के लिए जनन आवश्यक नहीं है। दूसरी ओर जीव को संतति उत्पन्न करने के लिए अत्यधिक ऊर्जा व्यय करनी पड़ती है। फिर जीव उस प्रक्रम में अपनी ऊर्जा व्यर्थ क्यों करे जो उसके जीवित रहने के लिए आवश्यक नहीं है। तो दोस्तों आपको बता दें, जीव जनन करते हैं अपने वंश को बढ़ाने के लिए, अपनी संतान को पैदा करने के लिए और इस पृथ्वी पर अपनी प्रजाति को बरकरार रखने के लिए। देखिए अब दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर जो भी उत्तर हो, परंतु ये स्पष्ट है कि हमें विभिन्न जीव इसलिए दृष्टिगोचर होते हैं क्योंकि वो जनन करते हैं। देखिए दोस्तों, अगर जनन नहीं करेंगे तो वो उनकी प्रजाति धीरे-धीरे पृथ्वी से गायब होने लगेगी, विलुप्त होने लगेगी। इसलिए दोस्तों जीवों के लिए जनन अति आवश्यक होता है। यदि वह जीव एकल होता है तथा कोई भी जनन द्वारा अपने सदृश व्यष्टि उत्पन्न नहीं करता है तो संभव है कि हमें उनके अस्तित्व का भी पता नहीं चलता। किसी स्पीसीज में पाए जाने वाले जीवों की विशाल संख्या ही हमें उसके अस्तित्व का ज्ञान कराती है। हमें कैसे पता चलता है कि दो व्यष्टि एक ही स्पीसीज के सदस्य हैं? सामान्यतः हम ऐसा इसलिए कहते हैं क्योंकि वे एक समान दिखाई देते हैं। अतः जनन करने वाले जीव संतति का सृजन करते हैं जो बहुत सीमा तक उनके समान दिखाई देते हैं। देखिए क्या होता है, आप अपने से एग्जाम्पल लें कि हम लोग हैं तो अपने मम्मी पापा से कुछ ना कुछ मैच करते हैं। हो सकता चेहरा मैच करता हो, हाथ पैर मैच करते हो, वॉइस मैच करती हो, हंड्रेड परसेंट अपने मम्मी पापा से मैच करते हैं। तो क्या होता है कि जो जीव की जो संतति होती है, संतान होती हैं, वो अपने गार्जियन से कुछ ना कुछ मैच करती, कुछ ना कुछ विशेषताएँ गार्जियन से ही मिलती हैं। अब जो अपना टॉपिक है वह है आठ दशमलव एक में क्या जीव पूर्णतया अपनी प्रतिकृति का सृजन करते हैं, अर्थात जीव जो रिप्रोडक्शन करते हैं, जनन करते हैं, उसके माध्यम से क्या वह सेम संतान या एकदम फोटोकॉपी जैसी संतान उत्पन्न करते हैं? ऐसा नहीं होता है दोस्तों, कुछ ना कुछ चेंजमेंट होता है। उनके क्रोमोसोम में अंतर हो सकता है, उनकी एक्टिविटी में अंतर हो सकता है, उनकी बॉडी में अंतर हो सकता है, कुछ ना कुछ डियर स्टूडेंट्स जरूर अंतर होता है। तो अपना जो अभी का टॉपिक है वो आप लोग देख पा रहे होंगे, क्या है डियर स्टूडेंट्स, है क्या जीव पूर्णतया अपनी प्रतिकृति का सृजन करते हैं। देखिए, विभिन्न जीवों की अभिकल्प आकार एवं आकृति समान होने के कारण ही वे सदृश प्रतीत होते हैं। शरीर का अविकल्प समान होने के लिए उनका ब्लूप्रिंट भी समान होना चाहिए। अतः अपने आधारभूत स्तर पर जनन जीव के अविकल्प का ब्लूप्रिंट तैयार करता है। कक्षा नौ में आप पहले ही पढ़ चुके हैं और मैंने आपको बताया भी है कि कोशिका के केंद्रक में पाए जाने वाले गुणसूत्रों के डीएनए, दोस्तों डीएनए का फुल फॉर्म होता है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, आरएनए का होता है राइबोन्यूक्लिक एसिड। डीएनए जो होता है ये एक जेनेटिक पदार्थ होता है, ये जेनेटिक प्रोडक्ट होता है। देखिए, तो डीएनए के अणुओं में आनुवांशिक गुणों का संदेश होता है जो जनक से संतति पीढ़ी में जाता है। कोशिका के केंद्रक के डीएनए में प्रोटीन संश्लेषण हेतु सूचना निहित होती है। इस संदेश के भिन्न होने की अवस्था में बनने वाली प्रोटीन भी भिन्न होगी। विभिन्न प्रोटीन के कारण अंततः शारीरिक अभिकल्प में भी विविधता होगी। अब देखिए, अतः जनन की मूल घटना डीएनए की प्रतिकृति बनाना है। कहा जाता है, कहा क्या जाता है, साइंस ने प्रूव भी किया है कि जो अपना डीएनए है वो अपने मम्मी पापा से डीएनए मैच करता है। किससे? मम्मी पापा से डीएनए मैच करेगा। फिफ्टी परसेंट भी हो सकता है, सिक्सटी परसेंट भी हो सकता है, फोर्टी परसेंट भी हो सकता है, या इससे ज़्यादा भी या कम हो सकता है। तो देखिए दोस्तों, डीएनए की प्रतिकृति बनाने के लिए कोशिकाएँ विभिन्न रासायनिक क्रियाओं का उपयोग करती हैं। जनन कोशिका में इस प्रकार डीएनए की दो प्रतिकृतियां बनती हैं तथा उनका एक दूसरे से अलग होना आवश्यक है, परंतु डीएनए की एक प्रतिकृति को मूल कोशिका में रखकर।
दूसरी प्रतिकृति को उससे बाहर निकाल देने से काम नहीं चलेगा, क्योंकि दूसरी प्रतिकृति के पास जैव प्रक्रमों के अनुरक्षण हेतु संगठित कोशिकीय संरचना तो नहीं होगी। इसलिए डीएनए की प्रतिकृति बनने के साथ साथ दूसरी कोशिकीय संरचनाओं का सृजन भी होता रहता है। इसके बाद डीएनए की प्रतिकृतियां विलग हो जाती हैं। परिणामतः एक कोशिका विभाजित होकर दो कोशिकाएं बनाती हैं। ये दोनों कोशिकाएं यद्यपि एक समान हैं, परंतु क्या वे पूर्ण रूपेण समरूप हैं? इस प्रश्न का उत्तर इस बात पर निर्भर करता है कि प्रतिकृति की प्रक्रियाएं कितनी यथार्थ, यथार्थता से संपादित होती हैं। कोई भी जैव रासायनिक प्रक्रिया पूर्ण रूपेण विश्वसनीय नहीं होती, अतः यह अपेक्षित है कि डीएनए प्रतिकृति की प्रक्रिया में कुछ विभिन्नता पाई जाती है। दोस्तों, मैंने आपको बताया कि देखिए मम्मी पापा से हम लोग थोड़े भिन्न हैं, एकदम उनकी तरीके कॉपी नहीं, कुछ ना कुछ अंतर है। ये होता है डीएनए की वजह से। किसकी वजह से? डीएनए की वजह से होता है। और डीएनए का जो फुल फॉर्म होता है डियर स्टूडेंट्स, वही होता है डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड। क्या होता है? डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड होता है। हम लोग मम्मी पापा की तरह एकदम नहीं होते हैं, कुछ ना कुछ अंतर होता है। देखिए दोस्तों, तो क्या होगा, परंतु मौलिक डीएनए का समरूप नहीं होगी। हो सकता है कि कुछ विभिन्नताएं इतनी उग्र हों कि डीएनए की नई प्रतिकृति अपने कोशिकीय संगठन के साथ समायोजित नहीं हो पाए। इस प्रकार की संतति कोशिका मर जाती है। दूसरी ओर डीएनए प्रतिकृति की अनेक विभिन्नताएं इतनी उग्र नहीं होती, अतः संतति कोशिकाएं समान होते हुए भी किसी न किसी रूप में एक दूसरे से भिन्न होती है। जनन में होने वाली यह विभिन्नताएं जैव विकास का आधार है, जिसकी चर्चा हम अगले अध्याय में करेंगे। अब जो अपना टॉपिक है आठ दशमलव एक दशमलव एक विभिन्नता का महत्व। दोस्तों विभिन्नता होती क्या है? देखिए जितने पृथ्वी पर जीव देख रहे, आप छोटा सा एग्जाम्पल ले लो बकरी का, तो बकरी में भी विभिन्नताएं पाई जाती हैं। कोई बकरी छोटी होती, कुछ अलग, उनकी भी विभिन्न प्रकार की वैरायटी पाई जाती है। मनुष्य में देख लो, क्या सभी मनुष्य एक जैसे हैं? भारत के उत्तर भारत के देखो, मध्य भारत के और दक्षिण भारत के, तो क्या इनमें कुछ ना कुछ क्वालिटी पाई जाती है जिससे ये प्रूफ होता है कि ये भारत के किस हिस्से में रहते हैं। कंट्री की बात करें तो कनाडा देख लो, अमेरिका देख लो, दक्षिण अफ्रीका देख लो, रूस देख लो, सभी में कुछ न कुछ विभिन्नता पाई जाती है।
तो दोस्तों, अगर यह विभिन्नता ना हो तो किसी को पहचानना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, इसलिए विभिन्नता होना बहुत जरूरी है। इसको आप जैव विविधता भी कह सकते हो। क्या कह सकते हो? जैव विविधता, जिसको इंग्लिश में बायोडाइवर्सिटी भी कहते हैं। देखिए, अपनी जनन क्षमता का उपयोग कर जीवों की संपष्टि समष्टि पारितंत्र में स्थान अथवा निकेत ग्रहण करते हैं। जनन के दौरान डीएनए प्रतिकृति का अविरोध जीव की शारीरिक संरचना एवं डिजाइन के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, जो उसे विशिष्ट निके, निकेत के योग्य बनाती है। अतः किसी प्रजाति की समष्टि के स्थायित्व का संबंध जनन से है, परंतु निकेत में अनेक परिवर्तन आ सकते हैं जो जीवों के नियंत्रण से बाहर है। पृथ्वी का ताप कम या अधिक हो सकता है, जल स्तर में परिवर्तन अथवा किसी उल्का पिंड का टकराना इसके कुछ उदाहरण हैं। यदि एक समष्टि अपने निकेत के अनुकूल है तथा निकेत में कुछ उग्र परिवर्तन आते हैं, कैसे उग्र परिवर्तन, वायलेंट चेंजमेंट आते हैं, तो ऐसी अवस्था में समष्टि का समूल विनाश भी संभव है। परंतु यदि समष्टि के जीवों में कुछ विभिन्नता होगी तो उनके जीवित रहने की कुछ संभावना है। अतः यदि शीतोष्ण जल में पाए जाने वाले जीवाणुओं की कोई समष्टि है तथा वैश्विक ऊष्मीकरण, जिसको ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं, और इसकी सबसे ग्लोबल वार्मिंग के लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट है वह है कार्बन डाइऑक्साइड। इसी की वजह से ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती रहती है। के कारण जल का ताप बढ़ जाता है तो अधिकतर जीवाणु वृष्टि मर जाएँगे, परंतु उष्ण प्रतिरोधी क्षमता वाले कुछ परिवर्त ही जीवित रहते हैं तथा वृद्धि करते हैं। अतः विभिन्नताएँ स्पीसीज की उत्तरजीविता बनाए रखने में उपयोगी हैं। कुछ प्रश्न दिए गए, इनको आप पढ़ें और स्वयं करें। अब आप हम लोग देखने वाले हैं एकल जीवों में प्रजनन की विधि। इसके लिए क्रियाकलाप दिया गया, इसको आप स्वयं पढ़ लें और समझ लें। ये भी क्रियाकलाप है, इसको भी देख लें। अब एकल जीवों में हमने स्टार्ट किया था, देखते हैं क्या है। ईस्ट की वृद्धि एवं दूसरी क्रियाकलाप में कवक की वृद्धि के तरीके की तुलना कीजिए तथा ज्ञात कीजिए इसमें अंतर क्या है। देखिए, ईस्ट की वृद्धि हो चाहे कवक की हो, ये सब एकल से संबंध रखते हैं। इस चर्चा के बाद कि जनन किस प्रकार कार्य करता, आइए हम जानें कि विभिन्न जीव वास्तव में किस प्रकार जनन करते हैं। विभिन्न जीवों की जनन की विधि उनके शारीरिक अभिकल्प पर निर्भर करती है। अब हम लोग पढ़ेंगे विखंडन। क्या पढ़ेंगे दोस्तों? विखंडन पढ़ेंगे और इसके बारे में जानेंगे। देखिए, एक कोशिक जीवों में देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल आप समझें कि एक कोशिक होता क्या है। ऐसे जीव जिनमें सिर्फ और सिर्फ एक कोशिका पाई जाती है, सिंगल सेल पाई जाती है, उनको एक कोशिक जीव कहते हैं, सिंगुलर सेलर कहते हैं। क्या कहते हैं? सिंगुलर सेलर कहते हैं या सिंगुलर सेल वाले जीव भी उनको कहते हैं। एक कोशिक जीवों में कोशिका विभाजन अथवा विखंडन द्वारा नए जीवों की उत्पत्ति होती है। विखंडन के अनेक तरीके प्रेक्षित किए गए हैं। अनेक जीवाणु तथा प्रोटोजोआ की कोशिका विभाजन द्वारा समानता दो बराबर भागों में विभक्त हो जाती है। देखिए अमीबा जैसे जैसे अमीबा जीवों में कोशिका विभाजन किसी भी तल से हो सकता है। देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल आप समझें कि जो अमीबा होता है उसकी कोई आकृति निश्चित नहीं होती, बस अपने शरीर को दो भागों में डिवाइड कर लेता है। यही क्या होता है, यही इसका जनन का प्रोसेस है, रिप्रोडक्शन का प्रोसेस है। इसी से अपनी संतति का निर्माण करते हैं, अपने वंश को बढ़ाते हैं। और इस ये होता किस माध्यम से? विखंडन विधि के माध्यम से होता है। अभी ये आपको क्रियाकलाप देख पा रहे होंगे आठ दशमलव तीन। अब इसमें हम आपको दिखाएंगे दोस्तों, चित्र भी दिखाते हैं। चलिए ये रहा अमीबा में द्विखंडन। देखिए आप लोग देख पा रहे होंगे ये किस तरीके से दिया गया। चलिए इसको अंडरलाइन, देखिए एक अमीबा है, ये टेढ़ा मेढ़ा है, अमीबा की कोई आकृति नहीं होता, आकृति निश्चित नहीं होती, ये एक कोशिक जीव होता, अर्थात इसके अंदर एक कोशिका होती, जैसा कि आप देख पा रहे हो। फिर दूसरे स्टेज में आप देख पा रहे होंगे कि थोड़ा सा ये लंबा हो रहा, थर्ड में देखिए इस तरीके का हुआ, फोर्थ में जो कंडीशन हुई ये डिवाइड होने लगा, और फिफ्थ में देखिए इसने दो पार्ट्स डिवाइड कर लिए। ये द्विखंडन या विखंडन विधि के माध्यम से होता है। और एक बात हमेशा याद रखें, जो अमीबा है, अमीबा, पैरामीशियम और यूग्लीना, ये एक कोशिक जीव होते हैं। क्या होते हैं? सिंगल सेलुलर होते हैं। आगे देखते हैं, देखिए परंतु कुछ जीवों में शारीरिक संरचना अधिक संगठित होती है, उदाहरणतः कालाजार के रोगाणु। चलिए इसको अंडरलाइन भी करते हैं। देखिए कालाजार के रोगाणु लेशमानिया में कोशिका के एक सिरे पर कोड़े के समान सूक्ष्म संरचना होती। ऐसे जीव में द्विखंडन एक निर्धारित तल से होता है। मलेरिया परजीवी, प्लाज्मोडियम जैसे अन्य एक कोशिक जीव एक साथ अनेक संतति कोशिकाओं में विभाजित हो जाते हैं, जिसे क्या कहते हैं? बहुखंडन कहते हैं। इसमें भी चित्र आप देख सकते हैं। देखिए चित्र आठ दशमलव एक बी में लेशमानिया में विखंडन, ये संरचना है, छोटी सी बीच में बिंदु आप देख पा रहे होंगे। A B C D E F तक आप इसकी संरचना को देख पा रहे होंगे और समझ पा रहे होंगे। चलिए आगे देखते हैं।
दूसरी ओर ईस्ट कोशिका से छोटे मुकुल उभर कर कोशिका से अलग हो जाते हैं तथा स्वतंत्र रूप से वृद्धि करते हैं, जैसा कि हम क्रियाकलाप आठ दशमलव एक में देख चुके हैं, जैसा कि मैंने आपको दिखाया है। हम्म। अगर आप देखना चाहें चित्र तो आप आठ दशमलव दो भी देख सकते हैं। देखिए क्या है डियर स्टूडेंट्स, प्लाज्मोडियम में बहुखंडन, किस तरीके से बहुखंडन हो रहा है, कितने भागों में टूट रहा है। देखिए अगर दो भागों में टूटेगा द्विखंडन, तीन भागों में त्रिखंडन बोल सकते हो, त्रिखंडन कह सकते हो, बहुत सारे भागों में टूटेगा तो उसे बहुखंडन कहेंगे। ठीक है, ये रहा क्रियाकलाप आठ दशमलव चार, इसको आप पढ़ लें और स्वयं समझ लें। देखिए सरल संरचना वाले बहुकोशिक जीवों में जनन की सरल विधि कार्य करती है। उदाहरणतः स्पाइरोगाइरा सामान्यतः विकसित होकर छोटे-छोटे टुकड़ों में खंडित हो जाता है। कौन? स्पाइरोगाइरा। ये रहा स्पाइरोगाइरा। ये टुकड़े अथवा खंड वृद्धि कर नए जीव में विकसित हो जाते क्रियाकलाप आठ दशमलव चार के प्रेक्षण के आधार पर, जो कि जस्ट ऊपर अभी है। परंतु ये सभी बहुकोशिक जीवों के लिए सत्य नहीं है, वे सरल रूप से कोशिका दर कोशिका विभाजित नहीं होते। ऐसा क्यों है? इसका कारण है कि अधिकतर बहुकोशिक जीव विभिन्न कोशिकाओं का समूह मात्र ही नहीं है, विशेष कार्य हेतु विशिष्ट कोशिकाएं संगठित होकर ऊतक का निर्माण करती हैं तथा ऊतक संगठित होकर अंग बनाते हैं। शरीर में इनकी स्थिति भी निश्चित होती है। ऐसी सजग व्यवस्थित परिस्थिति में कोशिका दर कोशिका विभाजन अव्यवहारिक है। अतः बहुकोशिक जीवों को जनन के लिए अपेक्षाकृत अधिक जटिल विधि की आवश्यकता होती है। देखिए दोस्तों, बहुकोशिक जीवों द्वारा प्रयुक्त एक सामान्य युक्ति यह है कि विभिन्न प्रकार की कोशिकाएं विशिष्ट कार्य के लिए दक्ष होती हैं, अर्थात वो अवेलेबल होती हैं, काबिल होती हैं, अर्थात वो कार्य वो कर सकती हैं। इस सामान्य व्यवस्था का परिपालन करते हुए इस प्रकार के जीवों में जनन के लिए विशिष्ट प्रकार की कोशिकाएं होती हैं। क्या जीव अनेक प्रकार की कोशिकाओं का बना होता? बिल्कुल दोस्तों, अपना शरीर विभिन्न प्रकार की कोशिकाओं से बना हुआ, आप कह सकते हैं कि आपका शरीर बहुकोशिकीय है। बहुकोशिकीय अर्थात इंग्लिश में इसको मल्टी सेलुलर भी कहते हैं। इसका उत्तर है कि जीव में कुछ ऐसी कोशिकाएं होनी चाहिए जिनमें वृद्धि, क्रम, प्रसरण तथा उचित परिस्थिति में विशेष प्रकार की कोशिका बनाने की क्षमता हो। अब हम लोग पढ़ेंगे पुनरुद्भवन, जिसको पुनर्जनन इंग्लिश में रीजनरेशन कहते हैं। ये दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको समझते हैं क्या है ये।
देखिए दोस्तों, पूर्ण रूपेण विभेदित जीवों में अपने कायिक भाग से नए जीव के निर्माण की क्षमता होती, अर्थात यदि किसी कारणवश जीव क्षत विक्षत हो जाता अथवा कुछ टुकड़ों में टूट जाता तो इसके अनेक टुकड़े वृद्धि कर नए जीव में विकसित हो जाते। सपोज that कोई प्लांट्स है, कोई जीव है, वो विभिन्न प्रकार के टुकड़ों में विभाजित कर दिया जाए और कुछ समय बाद डियर स्टूडेंट्स उन टुकड़ों से वह अपने जैसे ही नए जीव का निर्माण कर ले तो इसको ही क्या कहते हैं? पुनरुद्भवन, पुनर्जनन और इंग्लिश में इसको रीजनरेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? इंग्लिश में इसको रीजनरेशन कहते हैं। देखिए दोस्तों, उदाहरण भी आपको देते हैं, जैसे हाइड्रा। क्या है डियर स्टूडेंट? हाइड्रा, प्लेनेरिया जैसे सरल प्राणियों को यदि कई टुकड़ों में काट दिया जाए तो प्रत्येक टुकड़ा विकसित होकर पूर्ण जीव का निर्माण कर देता है। क्या करता है? अपने जैसा एक जीव बना लेता है। यह जो विधि है पुनरुद्भवन कहलाती है। चित्र आठ दशमलव तीन चलिए आपको दिखाते हैं। ये देखिए डियर स्टूडेंट, ये रहा आठ दशमलव तीन प्लेनेरिया में पुनरुद्भवन, जैसा कि आप लोग ये देख पा रहे हैं। किस तरीके से देखो, हमने एक प्लेनेरिया लिया और इसे तीन टुकड़ों में डिवाइड किया। धीरे धीरे इसने क्या किया, ये तीनों एकदम पूर्ण जीव के रूप में परिवर्तित हो गया। हम्म। पुनरुद्भवन विशिष्ट कोशिकाओं द्वारा संपादित होता है। इन कोशिकाओं के क्रम प्रसरण से अनेक कोशिकाएं बन जाती हैं। कोशिकाओं के इस समूह से परिवर्तन के दौरान विभिन्न प्रकार की कोशिकाएं एवं ऊतक बनते हैं। यह परिवर्तन बहुत व्यवस्थित रूप एवं क्रम से होता है, जिसे परिवर्धन कहते हैं। परंतु पुनरुद्भवन जनन के समान नहीं है। इसका मुख्य कारण यह है कि प्रत्येक जीव के किसी भी भाग को काट कर सामान्यतः नया जीव उत्पन्न नहीं होता है। अब जो हमारा अगला टॉपिक है डियर स्टूडेंट्स, वह है मुकुलन। क्या है मुकुलन के बारे में अब पढ़ते हैं। हाइड्रा जैसे कुछ प्राणी पुनर्जनन की क्षमता वाली कोशिकाओं का उपयोग मुकुलन के लिए करते हैं। हाइड्रा में कोशिकाओं के नियमित विभाजन के कारण एक स्थान पर उभार विकसित हो जाता है। यह उभार मुकुल वृद्धि करता है। क्या ये दोस्तों जो उभार होता है इसी को मुकुल कहते हैं। यह उभार वृद्धि करता हुआ नन्हे जीव में बदल जाता है तथा पूर्ण विकसित होकर जनक से अलग होकर स्वतंत्र जीव बनाता है। मुकुल में क्या होता है? मुकुलन में क्या होता है कि जीव से एक उभार होता है, ठीक है, उसके शरीर में, और धीरे धीरे दूसरे जीव का निर्माण कर लेता है। और दोस्तों इसी विधि को मुकुलन कहते हैं। जो उभार हो रहा है उसके शरीर में उसी को मुकुल भी कहते हैं। चलिए देखिए, आप देख सकते हैं, ये देखिए चित्र आठ दशमलव चार में हाइड्रा में मुकुलन किस तरीके से हो रहा है। चलिए चित्र के उससे दिखाते हैं एरो से आपको। ये देखिए, हम्म, हुआ, अब ये मुकुल हुआ, धीरे धीरे बढ़ा, फिर इसने ये देखिए अलग धीरे धीरे, और समटाइम्स आफ्टर ये अपने जो जनक है उससे अलग होकर अपने आप को पूर्ण विकसित कर लेगा।
चलिए अब देखेंगे कायिक प्रवर्धन क्या होता है। कायिक प्रवर्धन को समझने की कोशिश करते हैं डियर स्टूडेंट। ऐसे बहुत से पौधे हैं जिनमें कुछ भाग जैसे जड़, तना तथा पत्तियां उपयुक्त परिस्थितियों में विकसित होकर नया पौधा उत्पन्न करते हैं। अधिकतर जंतुओं के विपरीत एकल पौधे इस क्षमता का उपयोग जनन की विधि के रूप में करते हैं। परतन, कलम अथवा रोपण जैसी कायिक प्रवर्धन की तकनीक का उपयोग कृषि में किया जाता है। देखो, परतन, कलम अथवा रोपण हम सभी लोग जानते हैं, जैसे गुलाब से, गुलाब का जैसे रेड का कलर का गुलाब है, लाल रंग का है और गुलाबी बनाना है तो उसमें सफ़ेद रंग का क्या होता है कि ये कलम विधि से गुलाब की खेती की जाती है, आप सभी जानते हो। रोपण क्या होता है, जैसे धान की खेती, हम सभी लोग जानते हैं कि धान जो है वह लास्ट जून या जुलाई स्टार्टिंग में रोपित किया जाता है और उसी से धान और फिर चावल प्राप्त होता है। और देखिए, जैसे कायिक प्रवर्धन की तकनीक का उपयोग कृषि में भी किया जाता है, गन्ना, गुलाब अथवा अंगूर इसके कुछ उदाहरण हैं, जस्ट अभी मैंने आपको बताया भी है। कायिक प्रवर्धन द्वारा उगाए गए पौधों में बीज द्वारा उगाए गए पौधों की अपेक्षा पुष्प एवं फल कम समय में लगने लगते हैं। ये यह पद्धति केला, संतरा, गुलाब एवं चमेली जैसी उन पौधों को उगाने के लिए उपयोगी है जो बीज उत्पन्न करने की क्षमता खो चुके हैं। कायिक प्रवर्धन का दूसरा लाभ यह भी है कि इस प्रकार उत्पन्न सभी पौधे अनुवांशिक रूप से जनक पौधे के समान होते हैं। यह क्रियाकलाप है, इसको आप देख सकते हैं और समझ सकते हैं आठ दशमलव पाँच को। ठीक है, अब हम लोग आगे हैं। देखिए एक चित्र दिखाते हैं आठ दशमलव पाँच, कलिकाओं के साथ ब्रायोफिलम की पत्तियां, ये देखिए किस तरीके से है। हम्म। इस प्रकार ब्रायोफिलम की पत्तियों को कोर पर कुछ कलिकाएं विकसित होकर मृदा में गिर जाती तथा नए पौधों में विकसित हो जाती, जैसा कि चित्र में देखा। अब क्रियाकलाप आठ दशमलव छः एक, इसमें हमें क्या करना, मनी प्लांट लेना है। इसे कुछ टुकड़ों में इस प्रकार काटिए कि प्रत्येक में कम से कम एक पत्ती अवश्य हो। दो पत्तियों के मध्य वाले भाग के कुछ टुकड़े काटिए। सभी टुकड़ों के एक सिरे को जल में डुबोकर रखिए तथा अगले कुछ दिनों तक उनका अवलोकन करिए। कौन से टुकड़ों में वृद्धि होगी तथा नई पत्तियां निकलती हैं, आप अपने प्रेक्षणों में क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं। देखिए थोड़ा सा आपको बताते ऊतक संवर्धन क्या बताएंगे। ऊतक संवर्धन देखिए, जिसको टिश्यू कहते हैं, कोशिकाओं से ऊतक का निर्माण होता है, ऊतक से ही शरीर का निर्माण होता है। देखिए ऊतक संवर्धन तकनीकी में पौधे के ऊतक अथवा उसकी कोशिकाओं को पौधे के शीर्ष के वर्धमान भाग से पृथक कर नए पौधे उगाए जाते हैं। इन कोशिकाओं को कृत्रिम पोषक माध्यम में रखा जाता है, जिससे कोशिकाएं विभाजित होकर अनेक कोशिकाओं का छोटा समूह बनाती हैं, जिसे कैलस कहते हैं। कैलस को वृद्धि एवं विभेदन के हार्मोन युक्त एक अन्य माध्यम से स्थानांतरित करते हैं। पौधे को फिर मिट्टी में रोप देते हैं, जिससे कि वे वृद्धि कर विकसित पौधे बन जाते हैं। ऊतक संवर्धन तकनीकी द्वारा किसी एकल पौधे से अनेक पौधे संक्रमण मुक्त परिस्थितियों में उत्पन्न किए जा सकते हैं। इस तकनीक का उपयोग सामान्यतः सजावटी पौधों के संवर्धन में किया जाता है। अब हम लोग देखेंगे बीजाणु समासंग। क्या पढ़ेंगे? बीजाणु समासंग पढ़ेंगे। देखिए क्या है, अनेक सरल बहुकोशिक जीवों में भी विशिष्ट जनन संरचनाएं पाई जाती हैं। क्रियाकलाप आठ दशमलव दो में ब्रेड पर धागे के समान कुछ संरचनाएं विकसित हुई हैं। ये राइजोपस का कवक जाल है। किसका है? राइजोपस का कवक जाल है। ये जनन के भाग नहीं परंतु ऊर्ध्व तंतुओं पर सूक्ष्म गुच्छ संरचनाएं जनन में भाग लेती हैं। ये गुच्छ बीजाणुधानी हैं जिनमें विशेष कोशिकाएं अथवा बीजाणु पाए जाते हैं। चित्र आठ दशमलव छह, ये बीजाणु वृद्धि करके राइजोपस के नए जीव उत्पन्न करते हैं। बीजाणु के चारों ओर एक मोटी भित्ति होती है जो प्रतिकूल परिस्थितियों में भी उसकी रक्षा करती है। नम सतह के संपर्क में आने पर वह वृद्धि करने लगते हैं। अब तक जनन की जिन विधियों की हमने चर्चा की उन सभी में नई पीढ़ी का सर्जन केवल एकल जीव द्वारा होता है। इसे अलैंगिक जनन कहते हैं। देखिए, जिसमें एक जनक सम्मिलित हो, क्या हो? एक जनक सम्मिलित हो उसे अलैंगिक जनक कहते हैं, और जिसमें दो हों, नर और मादा, वो कहलाता है लैंगिक जनन। चलिए उसके बारे में आगे पढ़ते हैं। आप चित्र भी देख लो। आठ दशमलव छह राइजोपस में बीजाणु समासंग, ये देखिए आप देख पा रहे होंगे। कुछ प्रश्न दिए गए, इनको स्वयं पढ़ें और आगे बढ़ें। अब जो हमारा बेहतरीन टॉपिक है वह डियर स्टूडेंट्स है लैंगिक जनन। मैंने आपको पहले बताया था अलैंगिक जनन में सिर्फ एक जनक की जरूरत पड़ती है और लैंगिक जनन जो होता है डियर स्टूडेंट्स उसमें दो जनक की आवश्यकता पड़ती है। ठीक है, जैसे नर और मादा, क्या हो? नर और मादा की जरूरत पड़ती है। आइए अब स्टार्ट करते हैं। क्या है लैंगिक जनन? हम जनन की उस विधि से भी परिचित हैं जिसमें नई संतति उत्पन्न करने हेतु दो व्यष्टि एकल जीवों की भागीदारी होती है। न तो एकल बैल संतति बछड़ा पैदा कर सकता है और न ही एकल मुर्गी से नए चूजे उत्पन्न हो सकते हैं। ऐसे जीवों में नवीन संतति उत्पन्न करने हेतु नर एवं मादा दोनों लिंगों की आवश्यकता होती है। किसकी किसकी? नर मादा दोनों लिंगों की आवश्यकता होती है। इस लैंगिक जनन की सार्थकता क्या है? क्या अलैंगिक जनन की कुछ सीमाएँ हैं जिनकी चर्चा हम ऊपर कर चुके हैं। आइए लैंगिक जनन प्रणाली क्यों, इसके बारे में पढ़ते हैं। किसके बारे में पढ़ेंगे? लैंगिक जनन प्रणाली क्यों। देखिए एक और आपको एक चीज़ बता दूं दोस्तों, जैसे हम लोगों का जन्म हुआ है, लगभग जितने जीव हैं उनका जनन होता है लैंगिक जनन के माध्यम से, जिसमें नर मादा सम्मिलित हैं। अगर उससे संतति उत्पन्न हो रही है तो लैंगिक जनन के अंतर्गत आएंगे। किसके अंतर्गत आएंगे? लैंगिक जनन के अंतर्गत आएंगे। देखिए क्या होता है, एकल कोशिका से दो संतति कोशिकाओं के बनने में डीएनए की प्रतिकृति बनना एवं कोशिकीय संगठन दोनों ही आवश्यक है। जैसा कि हम जान चुके हैं कि डीएनए प्रतिकृति की तकनीक पूर्णतः यथार्थ नहीं है। परिणामी त्रुटियां जीव की समष्टि में विभिन्नता का स्रोत है। जीव की प्रत्येक व्यष्टि विभिन्नताओं द्वारा संरक्षित नहीं हो सकती, परंतु स्पीसीज की समष्टि में पाई जाने वाली विभिन्नता उस स्पीसीज के अस्तित्व को बनाए रखने में सहायक है। अतः जीवों में जनन की कोई ऐसी विधि अधिक सार्थक होगी जिसमें अधिक विभिन्नता उत्पन्न हो सके। यद्यपि डीएनए प्रतिकृति की प्रतिकृति की प्रणाली पूर्ण रूपेण यथार्थ नहीं है, वह इतनी परिशुद्ध अवश्य है जिसमें विभिन्नता अत्यंत धीमी गति से उत्पन्न होती है। यदि डीएनए प्रतिकृति की क्रियाविधि कम परिशुद्ध होती तो बनने वाली डीएनए प्रतिकृतियां कोशिकीय संरचना के साथ सामंजस्य नहीं रख पाती, परिणामतः कोशिका की मृत्यु हो जाती। अतः परिवर्त उत्पन्न करने के प्रक्रम को किस प्रकार गति दी जा सकती है? प्रत्येक डीएनए प्रतिकृति में नई विभिन्नता के साथ साथ पूर्ण पीढ़ियों की विभिन्नताएं भी संग्रहित होती रहती हैं। अतः समष्टि के दो जीवों में संग्रहित विभिन्नताओं के पैटर्न भी काफ़ी भिन्न होंगे, क्योंकि यह सभी विभिन्नताएं जीवित व्यष्टि में पाई जा रही हैं। अतः यह सुनिश्चित है कि यह विभिन्नताएं हानिकारक नहीं हैं। दो अथवा अधिक एकल जीवों की विभिन्नताओं के संयोजन से विभिन्नताओं के नए संयोजन उत्पन्न होंगे, क्योंकि इस प्रक्रम में दो विभिन्न जीव भाग लेते हैं। अतः प्रत्येक संयोजन अपने आप में अनोखा होगा। लैंगिक जनन में दो भिन्न जीवों से प्राप्त डीएनए को समाहित किया जाता है, परंतु इससे एक और समस्या पैदा हो सकती है। यदि संतति पीढ़ी में जनक जीवों के डीएनए का युग्मन होता रहे तो प्रत्येक पीढ़ी में डीएनए की मात्रा पूर्व पीढ़ी की अपेक्षा दोगुनी होती जाएगी। इससे डीएनए द्वारा कोशिकीय संगठन पर नियंत्रण टूटने की अत्यधिक संभावना है। इस समस्या के समाधान के लिए हम कितने तरीके सोच सकते हैं। देखिए, हम पहले ही जान चुके हैं कि जैसे जैसे जीवों की जटिलता बढ़ती जाती है वैसे वैसे ऊतकों की विशिष्टता बढ़ती जाती है। उपरोक्त समस्या का समाधान जीवों ने इस प्रकार खोजा जिसमें विशिष्ट अंगों में कुछ विशेष प्रकार की कोशिकाओं की परत होती है।
जिनमें जीव की कायिक कोशिकाओं की अपेक्षा गुणसूत्रों की संख्या आदि होती जाती है। दोस्तों आपको बता दें, जो मनुष्य है इसमें गुणसूत्रों की जो संख्या है वह 46 है। संख्या 46 है, जोड़े में 23 है। संख्या में 46 है, जोड़े में 23 है, अर्थात 23 है। तथा डीएनए की मात्रा भी आधी होती है। ये कोशिका विभाजन की प्रक्रिया जिसे अर्धसूत्री विभाजन कहते हैं। क्या कहते हैं? अर्धसूत्री विभाजन इसको कहते हैं। देख लो, के द्वारा प्राप्त किया जाता अतः दो भिन्न जीवों की यह युग्मक कोशिकाएं लैंगिक जनन में युग्मन द्वारा युग्मनज बनाती हैं तो संतति के गुणसूत्रों की संख्या एवं डीएनए की मात्रा पुनर्स्थापित हो जाती है। देखिए डियर स्टूडेंट्स, यदि युग्मनज वृद्धि एवं परिवर्धन द्वारा नए जीवों में विकसित होता है तो इसमें ऊर्जा का भंडार भी पर्याप्त होना चाहिए। अति सरल संरचना वाले जीवों में प्रायः दो जनन कोशिकाओं की आकृति एवं आकार में विशेष अंतर नहीं होता अथवा वे समाकृति भी हो सकते हैं, परंतु जैसे ही शारीरिक डिजाइन अधिक जटिल होता है जनन कोशिकाएं भी विशिष्ट हो जाती हैं। एक जनन कोशिका अपेक्षाकृत बड़ी होती है एवं उसमें भोजन का पर्याप्त भंडार भी होता है, जबकि दूसरी अपेक्षाकृत छोटी एवं अधिक गतिशील होती है। गतिशील जनन कोशिका को नर युग्मक, देखो यहाँ से आप समझो, ये देखिए दोस्तों, गतिशील जनक कोशिका को नर युग्मक तथा जिन जिस जनन कोशिका में भोजन का भंडार संचित होता है उसे मादा युग्मक कहते हैं। देखिए गतिशील जनन कोशिका कौन है? नर युग्मक, और जिसमें भोजन का भंडार संचित होता है उसको मादा युग्मक कहते हैं। अगले कुछ अनुभागों में हम देखेंगे कि इन दो प्रकार के युग्मकों के सर्जन की आवश्यकता ने नर एवं मादा व्यष्टियों में विभेद उत्पन्न किए हैं तथा कुछ जीवों में नर एवं मादा में शारीरिक अंतर भी स्पष्ट दृष्टिगोचर होते हैं। पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन, किसमें? पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन। देखिए आवृत बीजी, जिसको इंग्लिश में एंजियोस्पर्म भी कहते हैं, के जननांग पुष्प में अवस्थित होते हैं। आप पुष्प के विभिन्न भागों के विषय में पहले ही पढ़ चुके, जैसे बाहादल मैंने आपको पहले ही बताया है, बाहादल, दल जिसको पंखुड़ी कहते हैं, पुंकेसर एवं स्त्री केसर। पुंकेसर एवं स्त्री केसर पुष्प के जनन भाग होते हैं जिनमें जनन कोशिकाएं होती हैं। पंखुड़ी एवं बादल के क्या क्या हो सकते हैं। देखिए जब पुष्प में पुंकेसर अथवा स्त्री केसर में कोई एक जननांग उपस्थित होता है तो पुष्प एक लिंगी होता है।
यहाँ से दोस्तों इसको समझ लें, बहुत इंपॉर्टेंट है। जब पुष्प में पुंकेसर अथवा स्त्री केसर में से कोई एक जननांग उपस्थित होता है तो पुष्प जो होता है एक लिंगी होता है। पपीता, तरबूज इसके एग्जाम्पल है। जब पुष्प में पुंकेसर एवं स्त्री केसर दोनों उपस्थित होते हैं तो वह होता उभयलिंगी। इसके एग्जाम्पल गुड़हल और सरसों। देखिए एक लिंगी में स्त्री केसर हो चाहे पुंकेसर हो, दो में से एक उपस्थित हो, और उभयलिंगी में क्या हो जाएगा, पुंकेसर एवं स्त्री केसर दोनों होने चाहिए। और इसमें एग्जाम्पल गुड़हल और सरसों इसका बेहतरीन एग्जाम्पल है। देखिए पुंकेसर नर जननांग होते हैं जो परागकण बनाते हैं। पुंकेसर क्या होते हैं? नर जननांग होते हैं जो परागकण बनाते हैं। परागकण सामान्यतः पीले हो सकते हैं। आपने देखा होगा कि जब आप किसी पुष्प के पुंकेसर को छूते हैं तब हाथ में एक पीला पाउडर लग जाता है। स्त्री केसर पुष्प के केंद्र में अवस्थित होता है। एक देखिए आपको चित्र भी हम पुष्प का दिखाते हैं, देख पा रहे होंगे, ये रहा दोस्तों, ठीक है। इसमें आपको हम दिखाते हैं ये पार्ट्स आप देख पा रहे हैं स्त्री केसर। स्त्री केसर के अंतर्गत क्या आते हैं? वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय। स्त्री केसर के अंतर्गत क्या क्या आता है? अंडाशय, वर्तिका और वर्तिकाग्र। बात करें पुंकेसर की तो इसके अंतर्गत परागकोश, तंतु, दल। सिर्फ सुनिए, पुंकेसर के अंदर दो चीजें आती, परागकोश और तंतु। परागकोश और तंतु। और स्त्री केसर के अंदर तीन पार्ट्स आते हैं, वर्तिकाग्र है, वर्तिका है, अंडाशय है, दल पंखुड़ी है और बादल, ये अलग पार्ट्स होते हैं। चलिए अब आगे देखते हैं क्या है। देखिए स्त्री केसर पुष्प के केंद्र में अवस्थित होता है तथा यह पुष्प का मादा जननांग है। यह तीन भागों से बनता है जो कि मैंने बताया। आधार पर उभरा फूला भाग अंडाशय है और मध्य में लंबा भाग वर्तिका तथा शीर्ष भाग वर्तिकाग्र है, जो प्रायः चिपचिपा होता है। अंडाशय में बीजांड होते हैं तथा प्रत्येक बीजांड में एक अंड कोशिका होती है। परागकण द्वारा उत्पादित नर युग्मक अंडाशय की अंड कोशिका से संलयित हो जाता है। जनन कोशिका के इस युग्मन अथवा निषेचन से युग्मनज बनता है, जिसमें नए पौधे में विकसित होने की क्षमता होती है। अतः परागकणों को पुंकेसर से वर्तिकाग्र तक स्थानांतरण की आवश्यकता होती है। यदि परागकणों का यह स्थानांतरण उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर होता है तो ये स्वपरागण कहलाता है। परंतु एक पुष्प के परागकण दूसरे पुष्प पर स्थानांतरित होते हैं तो उसे परपरागण कहते हैं।
यहाँ से थोड़ा आपको हम समझा देते हैं। देखिए क्या होता है, यदि परागकण का यह स्थानांतरण उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर हो, देखो परागकण का स्थानांतरण उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर होता है तो यह स्वपरागण कहलाता है, जिसको इंग्लिश में सेल्फ पॉलिनेशन कहते हैं। पुष्प सेम हो, ठीक है, या पेड़ सेम हो, तो इसे आप कह सकते हैं कि ये स्वपरागण या सेल्फ पॉलिनेशन है। परंतु एक पुष्प के परागण दूसरे पुष्प पर स्थानांतरित हो, ठीक है, तो उसे पर परागण कहते हैं। ठीक, क्या कहते हैं? पर परागण इसे कहते हैं। इस बात का आप लोग ध्यान रखें। एक पुष्प से दूसरे पुष्प तक परागकणों का यह स्थानांतरण वायु, जल अथवा प्राणी जैसे वाहक द्वारा होते हैं। देखिए एक ही पुष्प है तो स्वपरागण, ठीक है, अगर एक पुष्प से दूसरे पुष्प पर स्थानांतरण हो रहे हैं तो वह पर परागण के अंतर्गत आएंगे। देखिए परागकणों के कुछ उपयुक्त परागकणों के उपयुक्त वर्तिकाग्र पर पहुंचने के पश्चात नर युग्मक को अंडाशय में स्थित मादा युग्मक तक पहुंचना होता है। इसके लिए परागकण से एक नलिका विकसित होती है तथा वर्तिका से होती हुई बीजांड तक पहुंचती है। निषेचन के पश्चात, निषेचन को इंग्लिश में फर्टिलाइजेशन कहते हैं, ध्यान रखिएगा। युग्मनज में अनेक विभाजन होते हैं तथा बीजांड में भ्रूण विकसित होता है। बीजांड से कठोर आवरण विकसित होता है तथा बीज में परिवर्तित हो जाता है। अंडाशय तीव्रता से वृद्धि करता है तथा परिपक्व होकर फल बनता है। इस अंतराल में बाह्यदल, पंखुड़ी, पुंकेसर, वर्तिका एवं वर्तिकाग्र प्राय मुरझाकर गिर जाते हैं। क्या आपने कभी पुष्प के किसी भाग को फल के साथ स्थायी रूप से जुड़े हुए देखा है? सोचिए बीजों के बनने से पौधे को क्या लाभ है। बीज में भावी पौधा अथवा भ्रूण होता है जो उपयुक्त परिस्थितियों में नवोद्भिद में विकसित हो जाता है। इस प्रक्रम को अंकुरण कहते हैं। बीज डाला, धीरे धीरे वह निकलने लगता है नए पौधे के रूप में। इस क्रिया को अंकुरण कहते हैं और अंकुरण हम लोग सभी लोग समझते हैं क्या होता है। आपको आपको हम चित्र दिखाते हैं आठ दशमलव आठ वर्तिकाग्र पर परागकणों का अंकुरण। देखिए मादा युग्मक, अंडाशय, परागनली, नर युग्मक, वर्तिकाग्र और परागकण, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे। एक क्रियाकलाप दिया गया, इसको आप स्वयं पढ़ें और समझें, ठीक है। अब आपको हम दिखाएंगे आठ दशमलव तीन दशमलव तीन मानव में लैंगिक जनन, ठीक है। इसके पहले चाहें तो आप चित्र देख सकते हैं। चित्र आठ दशमलव नौ देखिए अंकुरण, प्रांकुरण भावी प्रो कहते हैं, मूलांकर जिसे भावी जड़ भी कहते हैं।
अब हम लोग देखेंगे मानव में लैंगिक जनन। किसमें? मानव में लैंगिक जनन। अब तक हम विभिन्न स्पीसीज में जनन की विभिन्न प्रणालियों की चर्चा करते रहे हैं। आइए अब हम उस स्पीसीज के विषय में जानें जिसमें हमारी सर्वाधिक रुचि है, वह है मनुष्य। मानव में लैंगिक जनन होता है, यह प्रक्रम किस प्रकार कार्य करता है? आइए अब स्थूल रूप से एक असंबद्ध बिंदु से प्रारंभ करते हैं। हम सभी जानते हैं कि आयु के साथ साथ हमारे शरीर में कुछ परिवर्तन आते हैं। आपने पहली कक्षा में आ, पहली कक्षा आठ में शरीर में होने वाली बदलावों के बारे में सीखा है। कक्षा एक से दस तक पहुँचते पहुँचते हमारी लंबाई एवं भार बढ़ जाता है। हमारे दांत जो गिर जाते हैं दूध के दांत कहलाते हैं तथा नए दांत निकल आते हैं। इन सभी परिवर्तनों को एक समान प्रक्रम वृद्धि में समूहबद्ध कर सकते हैं जिसमें शारीरिक वृद्धि होती है। परंतु किशोरावस्था के प्रारंभिक वर्षों में कुछ ऐसे परिवर्तन होते हैं जिन्हें मात्र शारीरिक वृद्धि नहीं कहा जा सकता है, जबकि शारीरिक सौष्ठव ही बदल जाता है। शारीरिक अनुपात बदलता है, नए लक्षण आते हैं तथा संवेदना में भी परिवर्तन होता है। इनमें से कुछ परिवर्तन तो लड़के एवं लड़कियों में एक समान होते हैं। हम देखते हैं कि शरीर के कुछ नए भागों जैसे कि कांख एवं जांघों के मध्य जननांगी क्षेत्रों में बाल गुच्छ निकल आते हैं तथा उनका रंग भी गहरा हो जाता है। पैर, हाथ एवं चेहरे पर भी महीन रोम आ जाते हैं, अर्थात क्या रुएं निकलने लगते हैं। त्वचा अक्सर तैली हो जाती तथा कभी-कभी मुहासे भी निकल आते हैं। हम अपने और दूसरों के प्रति अधिक सजग हो जाते हैं। दूसरी ओर कुछ ऐसे भी परिवर्तन हैं जो लड़कों एवं लड़कियों में भिन्न होते हैं। लड़कियों में स्तन के आकार में वृद्धि होने लगती है तथा स्तनाग्र की त्वचा का रंग भी गहरा होने लगता है। इस समय लड़कियों में रजोधर्म, जिसको मेंस्ट्रुअल साइकिल भी कहते हैं, वो भी स्टार्ट हो जाती है और लड़कों के चेहरे पर दाढ़ी मूछें निकल आती हैं तथा उनकी आवाज़ फटने लगती। साथ ही दिवा स्वप्न अथवा रात में शिशन भी अक्सर विवर्धन के कारण ऊर्ध्व हो जाता है। ये सभी परिवर्तन महीनों एवं वर्षों की अवधि में मंद गति से होते हैं। ये परिवर्तन सभी व्यक्तियों में एक ही समय अथवा एक निश्चित आयु में नहीं होते हैं। कुछ व्यक्तियों में ये परिवर्तन कम आयु में एवं तीव्रता से होते हैं, जबकि अन्य में मंद गति से होते हैं। प्रत्येक परिवर्तन तीव्रता से पूर्ण भी नहीं होता। उदाहरणतः लड़कों के चेहरे पर पहले छितराए हुए हुए से कुछ मोटे बाल परिलक्षित होते तथा धीरे धीरे यह वृद्धि एक जैसी हो जाती। फिर भी इन सभी परिवर्तनों में विभिन्न व्यक्तियों के बीच विविधता परिलक्षित होती है। जैसे कि हमारे नाक नक्श अलग है, अर्थात जितने भी मनुष्य हैं सभी में अलग अलग होते हैं। कोई चौड़ा होता, कोई छोटा होता, कोई पतला होता, किसी की नाक कैसी होती, किसी की होंठ कैसी होती, किसी का चेहरा चौड़ा होता, पतला होता, लंबा होता, छोटा होता, ये सब विभिन्नताएँ पाई जाती हैं दोस्तों।
जैसे कि हमारे ना जो नाक नक्शे हैं वो अलग अलग होते हैं, इसी प्रकार उसी प्रकार बालों की वृद्धि का पैटर्न स्तन अथवा शिशन की आकृति एवं आकार भी भिन्न होती है। ये सभी परिवर्तन शरीर की लैंगिक परिपक्वता के पहलू हैं। इस आयु में शरीर में लैंगिक परिपक्वता क्यों परिलक्षित होती है? हम बहुकोशिक जीवों में विशिष्ट कार्यों के संपादन हेतु विशिष्ट प्रकार की कोशिकाओं की आवश्यकता की बात कर चुके हैं। लैंगिक जनन में भाग लेने के लिए जनन कोशिकाओं का उत्पादन इसी प्रकार एक विशिष्ट कार्य है तथा हम देख चुके हैं कि पौधों में भी इस हेतु विशेष प्रकार की कोशिकाएँ एवं ऊतक विकसित होते हैं। प्राणियों जैसे कि मानव में भी इस कार्य हेतु विशिष्ट ऊतक विकसित क्या होता है, विकसित करता है। यद्यपि किसी व्यक्ति के शरीर में युवावस्था के आकार हेतु वृद्धि होती है, परंतु शरीर के संसाधन मुक्ता इस वृद्धि की प्राप्ति की ओर लगे रहते हैं। इस प्रक्रम के चलते जनन ऊतक की परिपक्वता मुख्य प्राथमिकता नहीं होती। अतः जैसे जैसे शरीर की सामान्य वृद्धि दर धीमी होनी शुरू होती है, जनन ऊतक परिपक्व होना प्रारंभ करते हैं। किशोरावस्था की इस अवधि को यौवना आरंभ, जिसको इंग्लिश में प्यूबर्टी कहते हैं, अर्थात इसमें लड़कों में परिवर्तन होने लगते हैं और लड़कियों में भी, जिसे 12-13 साल की उम्र से स्टार्टिंग हो जाती है। अतः वे सभी परिवर्तन जिनकी हमने चर्चा की जनन प्रक्रम से किस प्रकार संबंध है संबंध है, ये हमें याद रखना चाहिए कि लैंगिक जनन प्रणाली का अर्थ है कि दो भिन्न व्यक्तियों की जनन कोशिकाओं का परस्पर संलयन। यह जनन कोशिकाओं के बाह्य मोचन द्वारा हो सकता है, जैसे कि पुष्पी पौधों में होता है। किसमें होता है? पुष्पी पौधों में होता है, अथवा दो जीवों के परस्पर संबंध द्वारा जनन कोशिकाओं के अतिरिक्त आंतरिक स्थानांतरण द्वारा भी हो सकता है, जैसे कि अनेक प्राणियों में प्राणियों में होता है, अर्थात जीवों में होता है। यदि जंतुओं को संगम के इस प्रक्रम में भाग लेना हो तो यह आवश्यक है कि दूसरे जीव उनकी लैंगिक परिपक्वता की पहचान कर सकें। यौवनारंभ की अवधि में अनेक परिवर्तन जैसे कि बालों का नवीन पैटर्न इस बात का संकेत है कि लैंगिक परिपक्वता आ रही है। दूसरी ओर दो व्यक्तियों के बीच जनन कोशिकाओं के वास्तविक स्थानांतरण हेतु विशिष्ट अंग संरचना की आवश्यकता होती है। उदाहरण के लिए शिशन के ऊर्ध्व होने की क्षमता स्तनधारियों जैसे कि मानव में शिशु माँ के शरीर में लंबी लंबी अवधि तक गर्भस्थ रहता है, अर्थात नौ महीने तक बच्चा माँ के गर्भ में रहता है तथा जन्म उपरांत स्तनपान करता है। इन सभी स्थितियों के लिए मादा की जननांगों एवं स्तन का परिपक्व होना आवश्यक है। आइए थोड़ा बहुत अब पढ़ते हैं जनन तंत्र के बारे में।
देखिए, अब जो हमारा टॉपिक है नर जनन तंत्र है, अर्थात हम लोग मेल की बात करने वाले हैं, आदमी लड़का की बात करने वाले हैं। देखिए, जनन कोशिका उत्पादित करने वाले अंग एवं जनन कोशिकाओं को निषेचन के रूप, निषेचन के स्थान तक पहुंचाने वाले अंग संयुक्त रूप से नर जनन तंत्र कहलाते हैं। अभी आपको चित्र में भी हम दिखाते हैं, चलिए देखते हैं। जिस चित्र आप लोग आठ दशमलव आठ दस देख पा रहे होंगे, चित्र आठ दशमलव दस है मानव नर जनन तंत्र। ये देखिए, शुक्राशय, मूत्र नलिका आप देख पा रहे होंगे, मूत्राशय, प्रोस्टेट ग्रंथि देख पा रहे होंगे, ठीक है, शिशन देख पा रहे होंगे, मूत्र मार्ग भी आप लोग देख पा रहे होंगे, वृषण देख पा रहे होंगे, वृषण कोश देख पा रहे होंगे, शुक्रवाहिनी देख पा रहे होंगे। ये मानव का नर नर जनन तंत्र है, अर्थात यह किसी न किसी मैन का है, जिसको इंग्लिश में आप मेल भी, मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन भी कह सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखिए, नर जनन कोशिका अथवा शुक्राणु का निर्माण वृषण में होता है। ये उदर गुहा के बाहर वृषण कोश में स्थित होते हैं। इसका कारण यह है कि शुक्राणु उत्पादन के लिए आवश्यक ताप शरीर के ताप से कम होता है। टेस्टोस्टेरोन हार्मोन के उत्पादन एवं स्रवण से वृषण की भूमिका की चर्चा हम पिछले अध्याय में कर चुके हैं। इसको आप समझ लो टेस्टोस्टेरोन, ठीक है, इससे ही उत्तेजना बढ़ती है मेल में। शुक्राणु उत्पादन के नियंत्रण के अतिरिक्त टेस्टोस्टेरोन लड़कों में यौवनावस्था के लक्षणों का भी नियंत्रण करता है। उत्पादित शुक्राणुओं का मोचन शुक्रवाहिकाओं द्वारा होता है। ये शुक्रवाहिकाएं मूत्राशय से आने वाली नली से जुड़कर एक संयुक्त नली बनाती है। अतः मूत्रमार्ग शुक्राणुओं एवं मूत्र दोनों के प्रवाह के उभय मार्ग हैं। प्रोस्टेट तथा शुक्राशय अपने स्राव शुक्रवाहिका में डालते हैं, जिससे शुक्राणु एक तरल माध्यम में आ जाते हैं। इसके कारण इनका स्थानांतरण सरलता से होता है। साथ ही यह स्राव उन्हें पोषण भी प्रदान करता है। शुक्राणु सूक्ष्म संरचनाएं हैं जिसमें मुख्यतः अनुवांशिक पदार्थ होते हैं तथा एक लंबी पूंछ होती है जो उन्हें मादा जनन कोशिका की ओर तैरने में सहायता करती है। मादा जनन तंत्र, अब देखेंगे हम लोग मादा जनन तंत्र। देखिए, इसको फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन भी आप लोग इंग्लिश में कह सकते हैं। मादा जनन कोशिकाओं अथवा अंड कोशिका का निर्माण अंडाशय में होता है। वे कुछ हार्मोन भी उत्पादित करती हैं। चित्र आठ दशमलव ग्यारह को अभी आपको हम दिखाते हैं। चलिए देख लीजिए, पहले तो आप आराम से देखिए।
ये देखिए चित्र आठ दशमलव ग्यारह, मानव का मादा जनन तंत्र, फीमेल रिप्रोडक्टिव योनि, ग्रीवा, गर्भाशय, अंडाशय और अंडवाहिका। अंडवाहिका कोई फैलोपियन ट्यूब कहते हैं। फैलोपियन ट्यूब है, अंडाशय है, गर्भाशय, ग्रीवा है, योनि है। ये चीजें आप लोग देख पा रहे होंगे। देखिए क्या होता है, लड़की के जन्म के समय ही अंडाशय में हजारों अपरिपक्व अंड होते हैं। यौवना आरंभ में इनमें से कुछ परिपक्व होने लगते हैं। दो में से एक अंडाशय द्वारा प्रत्येक माह एक अंड परिपक्व होता है। महीन अंडवाहिका अथवा फैलोपियन ट्यूब द्वारा ये अंड कोशिका गर्भाशय तक ले जाए जाते हैं। दोनों अंडवाहिकाएं संयुक्त होकर एक लचीली थैलेनुमा संरचना का निर्माण करती हैं, जिसे गर्भाशय कहते हैं। गर्भाशय ग्रीवा द्वारा योनि में खुलता है। गर्भाशय जो है ग्रीवा द्वारा योनि में खुलता है। देखिए मैथुन के समय शुक्राणु योनि मार्ग में स्थापित होते हैं, जहां से ऊपर की ओर यात्रा करके वे अंडवाहिका तक पहुंच जाते हैं, जहां अंडवाहिका से मिल सकते हैं। निषेचित अंडा विभाजित होकर कोशिकाओं की गेंद जैसी संरचना या भ्रूण बनाता है। भ्रूण गर्भावस्था में स्थापित हो जाता है, जहां यह लगातार विभाजित होकर वृद्धि करता है तथा अंगों का विकास करता है। हम पहले पढ़ चुके हैं कि मां का शरीर गर्भाधारण, गर्भधारण एवं उसके विकास के लिए विशेष रूप से अनुकूलित होता है। अतः गर्भाशय प्रत्येक माह भ्रूण को ग्रहण करके करने एवं उसके पोषण हेतु तैयारी करता है। इसकी आंतरिक परत, आंतरिक जो परत होती मोटी होती है तथा भ्रूण के पोषण हेतु रुधिर प्रवाह भी बढ़ जाता है। भ्रूण को मां के रुधिर से ही पोषण मिलता है। इसके लिए एक विशेष संरचना होती है जिसे प्लेसेंटा कहते हैं। क्या कहते हैं? प्लेसेंटा दोस्तों कहते हैं। ये एक तस्तरी नुमा संरचना है जो गर्भाशय की भित्ति में धसी होती है। इसमें भ्रूण की ओर के ऊतक में प्रवर्ध होते हैं। मां के ऊतकों में रक्त स्थान होते हैं जो प्रवर्ध को आच्छादित करते हैं। यह मां से भ्रूण को ग्लूकोज, ऑक्सीजन एवं अन्य पदार्थों के स्थानांतरण हेतु एक वृहद क्षेत्र प्रदान करते हैं। विकासशील भ्रूण द्वारा अपशिष्ट पदार्थ उत्पन्न होते हैं, जिनका निपटान उन्हें प्लेसेंटा के माध्यम से मां के रुधिर में स्थानांतरण द्वारा होता है। मां के शरीर में गर्भ को विकसित होने में लगभग नौ महीने का समय लगता है। गर्भाशय की पेशियों के लयबद्ध संकुचन से शिशु का जन्म होता है और इसमें ऑक्सीटोसिन हार्मोन का भी एक रोल दोस्तों होता है। आप पढ़ेंगे क्या होता है जब अंड का निषेचन नहीं होता है। यदि अंड कोशिका का निषेचन नहीं हो तो यह लगभग एक दिन तक जीवित रहती है, क्योंकि अंडाशय प्रत्येक माह एक अंड का मोचन करता है। अतः निषेचित अंड की प्राप्ति हेतु गर्भाशय में गर्भाशय भी प्रतिमाह तैयारी करता है, अतः इसकी अंतःभित्ति मांसल एवं स्पॉन्जी की हो जाती है। यह अंड के निषेचन होने की अवस्था में उसके पोषण के लिए आवश्यक है, परंतु निषेचन न होने की अवस्था में इस परत की भी आवश्यकता नहीं रहती है। अतः यह परत धीरे धीरे टूट कर योनि मार्ग से रुधिर एवं म्यूकस के रूप में निष्कासित होती रहती है। इस चक्र में लगभग एक मास का समय लगता है तथा इसे ऋतुस्राव अथवा रजोधर्म कहते हैं। क्या कहते हैं? ऋतुस्राव या रजोधर्म कहते हैं। इसकी अवधि लगभग दो से आठ दिनों तक रहती है। इंग्लिश में इसको मेंस्ट्रुअल साइकिल कहते हैं और शॉर्ट में इसे एमसी भी कहते हैं। अब हम लोग देखेंगे जनन स्वास्थ्य। क्या दोस्तों पढ़ेंगे? जनन स्वास्थ्य के बारे में पढ़ते हैं। जैसा कि हम देख चुके हैं कि लैंगिक परिपक्वता एक क्रमिक प्रक्रम है तथा यह उस समय होता है जब शारीरिक वृद्धि भी होती रहती है। अतः किसी सीमा जिसे आंशिक रूप से तक लैंगिक परिपक्वता का अर्थ यह नहीं है कि शरीर अथवा मस्तिष्क जनन क्रिया अथवा गर्भधारण योग हो जा, योग हो गए। हम यह निर्णय किस प्रकार ले सकते हैं कि शरीर एक एवं मस्तिष्क इस मुख्य उत्तरदायित्व के योग हो गया हो। इस विषय पर हम सभी पर किसी न किसी प्रकार का दबाव है। इस क्रिया के लिए हमारे मित्रों का दबाव भी हो सकता, भले ही हम चाहें या ना चाहें। विवाह एवं संतान उत्पत्ति के लिए पारिवारिक दबाव भी हो सकता है। संतान उत्पत्ति से बच बचकर रहने का सरकारी तंत्र की ओर से भी दबाव हो सकता है। ऐसी अवस्था में कोई निर्णय लेना काफ़ी मुश्किल हो सकता है। यौन क्रियाओं के स्वास्थ्य पर पड़ने वाले प्रभाव के विषय में भी हम सोचते हैं, सोचना चाहिए। हमने क्लास नाइन्थ में पहले पढ़ा है कि एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को रोगों का संचरण अनेक प्रकार से हो सकता है, क्योंकि यौन क्रिया में प्रगाढ़ शारीरिक संबंध स्थापित होते हैं। अतः इसमें आश्चर्य की कोई बात नहीं है कि अनेक रोगों का लैंगिक संचरण भी हो सकता है। इसमें जीवाणु जनित जैसे गोनोरिया, देखिए आपको कुछ बीमारियों के नाम बताते हैं। गोनोरिया, सिफिलिस एवं वायरस संक्रमण जैसे कि मस्सा तथा एच I V AIDS सम्मिलित है। क्या है? एड्स शामिल है। लैंगिक क्रियाओं के दौरान क्या इन रोगों के संचरण का निरोध संभव है? शिशन के लिए आवरण अथवा कंडोम के प्रयोग से इनमें से अनेक रोगों के संचरण का कुछ सीमा तक निरोध संभव है। यौन जिसे लैंगिक कहते हैं, क्रिया द्वारा गर्भाधारण गर्भधारण की संभावना सदा ही बनी रहती है। गर्भधारण की अवस्था में स्त्री के शरीर एवं भावनाओं की मांग एवं आपूर्ति बढ़ जाती है। यदि एवं यदि वह इसके लिए तैयार नहीं है तो इसका उसके स्वास्थ्य पर विपरीत प्रभाव पड़ता है। अतः गर्भधारण रोकने के लिए अनेक तरीके खोजे गए हैं। यह गर्भ रोधी तरीके अनेक प्रकार के हो सकते हैं।
एक तरीका यांत्रिक अवरोध का है, जिसमें शुक्राणु अंडकोशिका तक न पहुँच सके। शिशन को ढकने वाले कंडोम अथवा योनि में रखने वाली अनेक युक्तियों का उपयोग किया जा सकता है। दूसरा तरीका शरीर में हार्मोन संतुलन के परिवर्तन का है, जिसमें अंड का मोचन नहीं होता, अतः निषेचन नहीं हो सकता है। ये दवाएँ सामान्यतः गोली के रूप में ली जाती, परंतु ये हार्मोन संतुलन को परिवर्तित करती, अतः उनके कुछ विपरीत प्रभाव भी हो सकते हैं। गर्भधारण रोकने के लिए कुछ अन्य युक्तियाँ हैं, जैसे आप क्या होता है, लूप अथवा कॉपर टी का भी गर्भाशय में स्थापित करके भी किया जाता है, परंतु गर्भाशय के उत्तेजन से भी कुछ विपरीत प्रभाव हो सकते हैं। यदि पुरुष की शुक्रवाहिकाओं को अवरुद्ध कर दिया जाए तो शुक्राणुओं का स्थानांतरण रुक जाएगा। यदि स्त्री के अंडवाहिनी अथवा फैलोपियन नलिका को अवरुद्ध कर दिया जाए तो अंड, जिसको डिंब कहते हैं, गर्भाशय तक नहीं पहुंच सकेगा। दोनों ही अवस्थाओं में निषेचन नहीं हो पाएगा। शल्य क्रिया तकनीक द्वारा इस प्रकार के अवरोध उत्पन्न किए जा सकते हैं। यद्यपि शल्य तकनीकी भविष्य के लिए पूर्णतः सुरक्षित है, परंतु असावध क्या होता है, सावधानी पूर्वक असावधानी पूर्वक की गई शल्य क्रिया से संक्रमण अथवा दूसरी समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। शल्य क्रिया द्वारा अनचाहे गर्भ को हटाया भी जा सकता है। इस तकनीक का दुरुपयोग उन लोगों द्वारा किया जाता है जो किसी विशेष लिंग का बच्चा नहीं चाहते हैं। ऐसा गैर कानूनी कार्य अधिकतर मादा गर्भ के चयनात्मक गर्भपात हेतु किया जा रहा है। एक स्वस्थ समाज के लिए मादा नर लिंग अनुपात बनाए रखना आवश्यक है। यद्यपि हमारे देश में भ्रूण लिंग निर्धारण एक कानूनी अपराध है। हमारे समाज की कुछ इकाइयों में मादा भ्रूण की निर्मम हत्या के कारण हमारे देश में शिशु लिंग अनुपात तीव्रता से घट रहा है, जो चिंता का विषय सबसे कम देखने को मिलेगा, जैसे हरियाणा जैसे राज्य में। हमने पहले देखा कि जनन एक ऐसा प्रक्रम है जिसके द्वारा जीव अपनी समष्टि की वृद्धि करते हैं। एक समष्टि में जन्म दर एवं मृत्यु दर उसके आकार का निर्धारण करते हैं। जनसंख्या का विशाल आकार बहुत लोगों के लिए चिंता का विषय बना हुआ है। इसका मुख्य कारण क्या है? देखिए, यह है कि बढ़ती हुई जनसंख्या के प्रत्येक जनसंख्या कारण प्रत्येक व्यक्ति के जीवन स्तर में सुधार लाना दुष्कर कार्य है। यदि सामाजिक असमानता हमारे समाज के निम्न जीवन स्तर के लिए उत्तरदायी है तो जनसंख्या के आकार का महत्व इसके लिए अपेक्षाकृत कम हो जाता है। यदि हम अपने आसपास देखें तो क्या आप जीवन के निम्न स्तर के लिए उत्तरदायी सबसे महत्वपूर्ण कारण की पहचान कर सकते हैं? कुछ प्रश्न हैं, इनको आप पढ़ें। अब वक्त आ गया है दोस्तों, पूरे चैप्टर को एक बार फटाफट रिवाइज करते हैं। देखिए आपने क्या सीखा, अन्य जैव प्रक्रम के विपरीत, यहाँ से आपको पढ़ के बताते हैं। देखिए, अन्य जैव प्रक्रम के विपरीत किसी जीव के अपने अस्तित्व के लिए जनन आवश्यक नहीं है।
जनन में कोशिका द्वारा डीएनए प्रतिकृति का निर्माण तथा अतिरिक्त कोशिकीय संगठन का सृजन होता है और विभिन्न जीवों द्वारा अपनाए जाने वाले जनन की प्रणाली उनके शारीरिक अभिकल्प पर निर्भर करती है। खंडन विधि में जीवाणु एवं प्रोटोजोआ की विधि, प्रोटोजोआ की कोशिका विभाजित होकर दो या अधिक संतति कोशिका का निर्माण करती है। यदि हाइड्रा यदि हाइड्रा जैसे जीवों का शरीर कई टुकड़ों में विलग हो तो प्रत्येक भाग से पुनरुद्भवन द्वारा नए जीव विकसित हो जाते हैं। इनमें से कुछ मुकुल भी उभरकर नए जीव में विकसित हो जाते हैं। देखिए, कुछ पौधों में कायिक प्रवर्धन द्वारा जड़, तना अथवा पत्ती से नए पौधे विकसित होते हैं। किससे किससे? जड़ से, तने से और पत्ती से। उपरोक्त अलैंगिक जनन के उदाहरण हैं जिसमें संतति की उत्पत्ति एकल जीव द्वारा होती, अर्थात एक ही ओनली पेरेंट्स या एक ही जनक होता है। लैंगिक जनन में संतति उत्पादन हेतु दो जीव होते हैं, नर एवं मादा। डीएनए प्रतिकृति की तकनीकी से विभिन्नता उत्पन्न होती है जो स्पीसीज के अस्तित्व के लिए लाभप्रद है। लैंगिक जनन द्वारा अधिक विभिन्नताएं उत्पन्न होती हैं। पुष्पी पादपों, पुष्पी पौधों में जनन प्रक्रम में पराग कण पराग कोश से स्त्री केसर के वर्धिकाग्र तक स्थानांतरित होते हैं, जिसे परागण कहते हैं। क्या कहते हैं? जिसे परागण दोस्तों कहते हैं। हम्म। यौवन आरंभ में शरीर में अनेक परिवर्तन आते हैं। उदाहरण के लिए लड़कियों में स्तन का विकास तथा लड़कों के चेहरे पर नए बालों का आना लैंगिक परिपक्वता के कुछ चिन्ह हैं। दोस्तों, यह चैप्टर यहीं पर कंप्लीट होता है। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। आपको क्या करना है, फटाफट इस चैप्टर को शेयर करना है, लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब भी फटाफट करना है। दोस्तों, इसी तरीके की क्लासेस आपको रेगुलर मिलती रहेंगी। और ये क्लासेस किस लिए इंपॉर्टेंट है? सभी ऐसे एग्जाम्स जिसमें साइंस आती हो, चाहे वह यूपी पेट का हो, चाहे वह ctet का हो, चाहे दोस्तों वह पीएचटी TGT हो, railwaygroupd हो या सिविल सर्विसेज हो, कोई ऐसा एग्जाम किसी भी स्टेट का हो जिसमें दोस्तों एनसीईआरटी की साइंस आती है, ये सभी के लिए दोस्तों इम्पॉर्टेंट है। क्या है? सभी के लिए इम्पॉर्टेंट है। दोस्तों, इस चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करें, चैनल को लाइक करें और शेयर करें। दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।